हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल Mission2 पे आप लोगों का स्वागत है। तो पूरे झारखंड में साप्ताहिक परीक्षा स्टार्ट हो गया है, ठीक है। आज हम क्लास टेंथ का, आज क्लास टेंथ का हम 5 अगस्त को जो एग्जाम हुआ था, मतलब कि आज जो एग्जाम हुआ था मैथ का, उसका आज हम आंसर की लेकर आए हैं और वो भी पूरे फुल Solution के साथ, ठीक है। अभी आप लोग का ardhvaarshik Pariksha, फाइनल परीक्षा और प्री बोर्ड पूरा परीक्षा बचा हुआ है, ठीक है। तो उसके लिए ये काफी हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो आप पूरे जो भी आप एग्जाम लिख कर आते हो तो उसको आप Solution जरूर करना, ठीक है। तो आज हम आप लोग को Solution करके बताने वाले हैं, ठीक है। इस एग्जाम में बच्चों आप लोग का 16 क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, और सभी क्वेश्चन जो है Objective था और एक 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 जो क्वेश्चन था वो अढ़ाई अढ़ाई मार्क्स का था, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं इस वीडियो को और इसके सारे उत्तर को हम लोग जानते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहला नंबर जो सवाल पूछा गया था वो था अड़तीस पच्चीस। अड़तीस पच्चीस को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन था, चारों में से आप लोग को एक को टिक करना था। चलिए फिर इसको हम लोग बनाते हैं। देखिए अड़तीस पच्चीस है, ठीक है। अड़तीस पच्चीस को सबसे पहले क्या करो ना, अभाज्य गुणनखंड कर दो, ठीक है। सबसे पहले देखो ये तीन से चला जा रहा है तो पांच दो सात, सात और आठ पंद्रह और तीन अठारह, बिल्कुल तीन से चला जाएगा। तो तीन एक तीन, अब यहाँ कितना हो जाएगा, तीन दूनी छह, दो बचा बाईस हो गया, तीन सत्ते इक्कीस और तीन पचे पंद्रह, बिल्कुल। फिर देखो तीन से चला जाएगा, तीन चौके बारह, तीन दूनी छह, तीन पचे पंद्रह। चलिए देखो फिर से तीन से जा रहा है क्या, पांच दो सात चार ग्यारह नहीं जा रहा है, ठीक है। तो पांच से चला जाएगा ये, क्यों, क्योंकि लास्ट में पांच है, ठीक है। पांच अठे चालीस और पांचे पच्चीस, चलिए सही है। फिर देखो पांच से चला जाएगा, सत्रह पचे पचासी, है ना। तो अब यहाँ पे क्या आ गया कि तीन गुना तीन गुना पांच गुना पांच गुना सत्रह, ठीक है। मतलब कि तीन गुना तीन गुना पांच गुना पांच, ठीक है, और गुना में सत्रह, ठीक है। इसको हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं, तीन का पावर दो, क्योंकि कितना है तीन, दो बार है, ठीक है, और पांच, पांच कितना बार है, दो बार, तो दो लिख देंगे इंटू सत्रह, ठीक है। तो आपके देख लो कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाता, ठीक है। चलिए अब दूसरा नंबर जो सवाल पूछा गया था वो क्या था, ठीक है, इसको हटा दे रहे हैं हम। और दूसरा नंबर जो सवाल था हमारा वो था कि तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस और चौसठ का एचसीएफ कितना होगा, ठीक है। तो बहुत ही आसान सवाल था ये भी, देखो इसको कैसे सॉल्व करना है वो ध्यान देंगे आप लोग, ठीक है। तीन सौ छत्तीस, सबसे पहले आपको तीन सौ छत्तीस लिख देना था और नीचे चौसठ लिख देना था। तीन सौ छत्तीस को अगर हम इसको तोड़ते हैं, ठीक है, तीन सौ छत्तीस को अगर हम तोड़ते हैं तो इसको लिख सकते हैं दो गुना दो गुना दो गुना दो, है ना, दो चार हो गया, ठीक है, और उसके बाद फिर तीन गुना सात, ठीक है, ये आपको तोड़ सकते हैं। देखो दो दूनी चार, चार तिया बारह, नहीं दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस सत्य अगर करेंगे तीन सौ छत्तीस हमारा आ जाएगा, ठीक है। अब चौसठ को हम लोग तोड़ेंगे तो दो गुना दो गुना दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह, दूनी बत्तीस और दूनी चौसठ, ठीक है, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौसठ, ठीक है। इस तरीके से आपको तोड़ देना था। तोड़ने के बाद आपको क्या करना है ना, दो पेयर बना लेना है, ठीक है। दोनों में जो कॉमन मिल रहा है, तो देखो दो कॉमन मिल रहा है सबसे पहली बात, ठीक है, और कॉमन क्या मिल रहा है, तो एक और दो मिल रहा है, ठीक है, एक और दो मिल रहा है, एक और दो मिल रहा है। अब मिल रहा है क्या, ऊपर में तीन और सात है, यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो कितना दो मिला यहाँ पे, लिखेंगे S C F is equal to जो जो मिला है, तो केठो मिला है एक दो, एक और दो, दो तीन चार, चार ठो मिला है दो दो दो, ठीक है। तो अब इसको गुना कर देंगे, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सोलह, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाता, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में। तीसरा नंबर जो सवाल था हमारा वो क्या था, तीसरा नंबर सवाल था दो संख्याओं का गुणनफल, ठीक है, दो संख्याओं का गुणनफल जो है वो कितना दिया हुआ है सोलह सौ और उनका एचसीएफ पांच है, संख्याओं का एलसीएम है, ठीक है। तो बहुत ही आसान सवाल था, ठीक है। देखिए एक फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला को आपको याद रखना होगा, है ना। दो संख्याओं का गुणनफल, इसका फॉर्मूला जो होता है मेरे प्यारे बच्चों वो होता है एचसीएफ इंटू एलसीएम, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। तो दो संख्या हमारे पास यहाँ पे क्या दिया हुआ है, दो संख्याओं का गुणनफल सोलह दिया, सोलह सौ दिया हुआ है, तो सोलह सौ लिख देंगे, है ना। और एचसीएफ कितना दिया हुआ है, एचसीएफ सर पांच दिया हुआ है, तो पांच लिख देंगे। एलसीएम दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है, तो एलसीएम के जगह में हम एलसीएम लिख देंगे। ये पांच जो इधर दिख रहा है आपका राइट साइड, उसको हम इधर ले आएंगे तो लेफ्ट साइड में भागा में हो जाएगा, ठीक है। तो सोलह सौ बटा पांच हो जाएगा और बराबर में क्या बचेगा यहाँ पे एलसीएम, ठीक है। इसको अगर हम काटते हैं तो पांच तिया पंद्रह, है ना, और यहाँ पे कितना बचा होगा एक, पांच दूनी दस, है ना। तो तीन सौ बीस इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। कहाँ पे है, तो ऑप्शन नंबर सी में। जिन्होंने सी किया होगा उसका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि सिर्फ आंसर बता दे, ठीक है, अरे Solution भी सीख लो, अभी बहुत सारे एग्जाम आपके बचे हुए हैं, ठीक है। तो Solution भी आपको जानना बहुत जरूरी है, है ना। बहुत लोग को मजा आ रहा होगा कि सभी सही करके आए होंगे, है ना। चलिए फोर नंबर जो सवाल था हमारा वो देखो, किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांकों ए और बी के लिए एचसीएफ दिया हुआ है और एलसीएम, एचसीएफ इंटू एलसीएम होता है, ठीक है। तो ए इंटू बी क्या होगा, ए और बी क्या होगा, ठीक है। तो दो धनात्मक पूर्णांक अगर ए और बी दिया हुआ है, ठीक है, और एचसीएफ इंटू एलसीएम दिया हुआ है ना, एचसीएफ है ना, सॉरी यहाँ पे एलसीएम लिख रहे थे हम, हाँ एचसीएफ है ना, क्या दिया हुआ आपके पास, एचसीएफ, एचसीएफ इंटू एलसीएम दिया हुआ और बराबर में बोला है ये क्या होगा, तो बराबर में दो संख्याओं का गुणनफल और दो पूर्णांक यहाँ पे क्या दे, दो दो संख्या क्या दे, ए और बी, तो दोनों संख्या का गुणनफल यानी कि ए इंटू बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। कहाँ पे है, तो सर ऑप्शन सी है, तो ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने किया होगा बिल्कुल राइट होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में।
इसको हटा देते हैं और अगला सवाल को हम यहाँ पे बनाते हैं। क्या है पांचवा नंबर, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से यदि a बराबर बी क्यू प्लस आर है जहां, ठीक है, मतलब कि a बराबर a बराबर बी क्यू और प्लस आर, इसको हिंदी में बोलेंगे तो हम लोग होता है भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल, यही होता है, ठीक है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा होगा इनमें से, ठीक है, पांचवा में जो होगा वो कौन होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों आपको याद रखना है कि इस तरीके से जब भी होगा तो जीरो से बड़ा आर होगा, ठीक है, जीरो से बड़ा आर होगा या फिर जीरो के बराबर भी हो सकता है, ठीक है, नीचे दिया हुआ है जीरो के बराबर और जीरो से बड़ा आर होगा, ठीक है, और बी आर से भी बड़ा होगा, बी जो होगा ये भाजक जो है वो आर से भी बड़ा होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो बी जिन्होंने किया होगा उसका बिल्कुल सही होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग सिक्स नंबर सवाल में, क्या लिखा हुआ था, यदि ए और बी दो धनात्मक पूर्णांक है तो उनके एलसीएम और एचसीएफ के बीच का संबंध होगा, ठीक है। तो दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी है मेरे प्यारे बच्चों, तो एससी एलसीएम और एचसीएफ का संबंध क्या होगा, हमेशा याद रखना, ठीक है, हमेशा याद रखना कि एचसीएफ जो होगा वो एलसीएम से छोटा होगा, मतलब कि एलसीएम जो होगा वो बड़ा होगा, ठीक है। तो एलसीएम बड़ा होगा कहाँ पे है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट होगा, जिन्होंने किया होगा बी वाले वो बिल्कुल सही होंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग सेवन नंबर सवाल में, क्या लिखा हुआ है, सात अंडर रूट पांच कैसी संख्या है। कितना लॉलीपॉप सवाल है, एकदम लॉलीपॉप सवाल, ठीक है। देखो इसका आंसर क्या होगा, तो <laughs> अंडर रूट पांच है, अंडर रूट पांच क्या है, अपरिमेय, तो सात अंडर रूट पांच भी क्या होगा, अपरिमेय संख्या, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं हम लोग एट नंबर सवाल, चलिए यहाँ पे बना देते हैं। क्या लिखा हुआ है, चौसठ और चार सौ पचपन, यही है ना, ठीक है। ये कैसा दशमलव प्रसार है, दशमलव प्रसार कैसा है, शांत है, अशांत है, ये ए और बी दोनों ही, इनमें से कोई नहीं, ठीक, ए और बी दोनों तो नहीं होगा, जब भी होगा तो शांत होगा और अशांत होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं शांत होगा कि अशांत होगा। तो शांत और अशांत को जानने के लिए हम लोग को जानना पड़ेगा बच्चों इसका हर को, ऊपर वाले को अंश कहते हैं हम लोग और नीचे वाले को हर कहते हैं। हर में अगर टू एन और फाइव एन के रूप रहा तो हमारा क्या होगा, ये शांत होगा, अन्यथा नहीं होगा। तो यहाँ पे हर कितना है, 455। तो सबसे पहले 455 को हम लोग तोड़ेंगे और दो गुना दो एन इंटू फाइव एन के रूप रहा तो शांत होगा, ठीक है, नहीं तो फिर नहीं होगा। चलिए इसको तोड़ते हैं, पांच से चला जाएगा, पांच नौ पैंतालीस, पांच एक पांच, ठीक है, तेरह सते इक्यानवे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कि इसका जो हर है, ठीक है, ऊपर वाला लिख दो, ठीक है, ऊपर वाला जो है ज्यों का त्यों लिख दो, नीचे वाला जो है वो लिखा हुआ पांच गुना सात गुना तेरह, तो ये पांच एन के रूप में है, लेकिन उसके अलावा और भी चीज है सात और तेरह, सिर्फ का सिर्फ टू एन और फाइव एन के रूप में होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे सात और तेरह अलग है, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या हो गया, आसान हो गया, क्या हो गया ये आसान, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट हो जाएगा, ठीक है। जब भी इस तरीके से आएगा शांत और अशांत, तो आप क्या करना ना, नीचे वाले का, नीचे वाले का आप तोड़ना और तोड़ने के बाद देखना टू एन और फाइव एन के रूप में है या नहीं है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में।
नाइन नंबर जो सवाल था आपका एचसीएफ दिया हुआ है, ठीक है, चार और एलसीएम दिया हुआ है चौबीस। ये ब्रैकेट में सर क्या दिया हुआ है, ये जो ब्रैकेट में दिया हुआ है ना वो दो संख्या दिया हुआ है, जो बोलते हैं ना दो संख्याओं का गुणनफल, वही है दो संख्या, पहली संख्या ए है और दूसरी संख्या आठ है, ठीक है, तो यही है आपका। अब यहाँ पे एचसीएफ दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है सर, एचसीएफ जो दिया हुआ है ये दिया हुआ है चार, एलसीएम कितना दिया हुआ है, एलसीएम, एलसीएम जो दिया हुआ है वो आपका चौबीस दिया हुआ है, ठीक है। ए का मान निकालना है और बी का मान यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो हमको पता है दो संख्याओं का गुणनफल, यानी कि इसको हम लोग ए इंटू बी भी लिख सकते हैं, ठीक है, एक संख्या ए दूसरी संख्या बी, दोनों संख्याओं का गुणनफल जो होता है वो एचसीएफ और एलसीएम का गुणनफल होता है, है ना, एलसीएम गुना एचसीएफ, ठीक है। तो ए कितना दिया हुआ है सर, ए नहीं दिया हुआ है, ए ही को तो निकालना है, तो ए के जगह हम ए लिख देंगे। बी दिया हुआ है, बी कितना दिया हुआ है आठ, तो आठ लिख देंगे यहाँ पे, बराबर लिख देंगे यहाँ पे एचसीएफ, एचसीएफ कितना है तो एचसीएफ सर चार है, चार लिख देंगे। एलसीएम कितना है चौबीस, तो चौबीस लिख देंगे, है ना। अब यहाँ पे क्या है, आठ गुना में इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, है ना, तो ए बराबर चार गुना चौबीस और बटा में क्या हो जाएगा आठ। अब आठ से काट दो इसको, तो आठ तिया चौबीस, ठीक है, तो ऊपर क्या बचा हमारे पास चार गुना तीन, चार तिया बारह, ठीक है, तो ए बराबर कितना हो गया बारह, ठीक है, तो बारह कहाँ है ऑप्शन बच्चों, तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। जिन्होंने सी किया होगा बिल्कुल सही होगा, ठीक है। बाकी अगर जो गलत किए हैं कोई बात नहीं सर, सीख लिए, अगली बार से गलती नहीं होगा, ठीक है। चलो बहुत अच्छी बात है, सीखते जाना है ना, कोई भी चीज है सीखना है, ठीक है, सिर्फ आंसर जान करके और बैठ नहीं जाना है। चलो अब देखो टेन नंबर सवाल, ठीक है, चूंकि अभी बहुत सारे एग्जाम बचे हुए हैं बाबू तुम्हारा, ठीक है, बहुत सारे एग्जाम बचा हुआ है, तो आंसर सहित जानो कि सर आंसर कैसे सही होगा, है ना, क्या इसका सॉल्यूशन होगा। देखो यहाँ पे क्या है, y बराबर px का ग्राफ दिया हुआ है, तो बहुपद px के शून्यांक की संख्या निकालिए, ठीक है, कितना आसान है, लॉलीपॉप सवाल है, ठीक है, लॉलीपॉप सवाल है, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या है, x अक्ष और ये जो खड़ा है वो y अक्ष है, तो x वाले लाइन में, ये वाले लाइन में ये जो रेखा गया है वो कितना बार कटा है सर, एक बार कटा है, तो इसका आंसर एक होगा बाबू, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़े, हाँ सर क्यों नहीं। चलिए ग्यारह नंबर देखो क्या है, यदि द्विघात बहुपद के शून्यांक का योग अंडर रूट टू है एवं गुणनफल वन बाई थ्री है तो द्विघात बहुपद होगा, ठीक है। तो द्विघात बहुपद का एक फॉर्मूला होता है मेरे प्यारे बच्चों, वो होता है द्विघात का बहुपद का जो फॉर्मूला होता है वो होता है x square minus alpha plus beta और ब्रैकेट में होता है x और प्लस अल्फा इंटू बीटा, ठीक है, है ना, ये होता है। तो एक्स स्क्वायर के जगह हम एक्स स्क्वायर लिख देंगे, अल्फा प्लस बीटा कितना दिया हुआ है तो शून्यांकों का योग यही है आपका, ये शून्यांकों का योग यही है अल्फा प्लस बीटा, ठीक है, और शून्यांकों का गुणनफल जो है यही है आपका अल्फा इंटू बीटा, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा कितना दिया हुआ है सर, अंडर रूट टू दिया हुआ है, तो अंडर रूट टू लिख देंगे ब्रैकेट में एक्स, ठीक है, plus alpha into beta one by three, तो वन बाई थ्री लिख देंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या करेंगे हम कि एक्स स्क्वायर X square minus under root two x और यहाँ पे भी लिखेंगे वन बाई थ्री, ठीक है। ये थ्री जो है ना, ये जो बटा में है इसको हम किसी तरीके से हटाने का प्रयास करेंगे, तो इसके नीचे क्या दे देंगे वन और इसके नीचे भी वन दे देंगे और हम तीनों का एलसीएम निकाल देंगे। तो एलसीएम निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। एक तिया तीन, तीन को एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तीन एक्स स्क्वायर माइनस एक को तीन से, तो तीन अंडर रूट टू एक्स, ठीक है, प्लस तीन को कितना बार पढ़ेंगे एक बार और एक को एक से गुना करेंगे तो एक, ठीक है। अब बराबर में क्या हो गया, जीरो हो गया। तीन को यहाँ पे कितना से, ये देखो यहाँ पे तीन एक्स स्क्वायर क्या बचा वो देख लो पहले, three under root two x और प्लस वन। ये जो तीन है ना मेरे प्यारे बच्चों, वो आपका इधर जाके मल्टीपल में हो जाएगा और मल्टीपल में हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, कोई भी संख्या जीरो से गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाता है। देख लो ऑप्शन कहाँ है, तो सर ऑप्शन इसका, ऑप्शन इसका ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है। ग्यारह नंबर का जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, उतार लो, स्क्रीनशॉट लेते चलो, ठीक है। इसको मिटा देते हैं ताकि दूसरा क्वेश्चन भी हम लोग यहीं पे सॉल्व करेंगे। जगह नहीं ना बाबू, जगह नहीं है, ठीक है, तो जगह नहीं है तो हम लोग को यहीं पे सॉल्व करना पड़ेगा। चलिए अब देखो यहाँ पे क्या है, आ, हो गया यहाँ पे ट्वेल्व हो गया ना, अच्छा इलेवन हो गया, ट्वेल्व में देखो ट्वेल्व क्या है, यदि द्विघात बहुपद k x square plus three x k का शून्यांक दो है तो के का मान ज्ञात करना है। बहुत अच्छा सवाल है, है ना। क्या लिखा हुआ है, k x square plus three x और प्लस में के है, ठीक है, तो बराबर एक शून्यांक दिया हुआ है दो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर के जगह, मतलब एक शून्यांक मतलब कि एक्स बराबर आपका दिया हुआ है दो, तो एक्स जहां जहां दिख रहा है आपको वहां पे एक्स का मान बैठा दो, ठीक है। तो यहाँ पे के एक्स कितना है दो, तो दो का क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, है ना। एक्स कितना है दो है ना, चलो प्लस थ्री इंटू एक्स है तो एक्स के जगह हम कितना लिखेंगे दो, तो दो प्लस के, ठीक है। तो यहाँ कितना हो जाएगा, दो दूनी चार के और प्लस तीन दूनी छह प्लस के, ठीक है। चलो अभी नीचे आ जाओ, तो देखो चार के और एक के कितना हो जाएगा, पांच के, ठीक है, और प्लस में छह बराबर जीरो, ठीक है। तो पांच के हो जाएगा और ये जो छह दिख रहा है आपको ये इधर जाके किसमें हो जाएगा, माइनस में छह, ठीक है। अब यहाँ पे k बराबर कितना हो जाएगा, माइनस छह और ये डिवाइड में आ जाएगा तो माइनस छह बटा पांच इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ पे है, तो ऑप्शन नंबर डी में है, ठीक है। सीख लिए, बिल्कुल सर सीख लिए, ठीक है। इसी तरीके से भी कोई भी सवाल आपके एग्जाम में आता है तो क्या करना है, जब भी के वाला आता है तो जो शून्यांक दिया रहेगा उसका मान बैठाना है और जो आंसर आएगा वही आपका इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग तेरह नंबर सवाल में। चलिए तेरह जो आपका है, ठीक है, इसको हम हटा देते हैं, तेरह हम लोग यहीं सॉल्व करेंगे।
क्या था, आ, किसी द्विघात बहुपद के शून्यांक अल्फा बीटा के लिए अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस चार है और अल्फा इंटू बीटा चार है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक एक है, तो बहुपद क्या होगा? बहुत ही आसान है, एक्स स्क्वायर क्या होता है द्विघात बहुपद का formula x square minus alpha plus beta है ना, एक्स और अल्फा इंटू बीटा प्लस में अल्फा इंटू बीटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लिखेंगे x square minus alpha plus beta कितना दिया हुआ है sir, alpha plus beta minus चार दिया हुआ है, तो माइनस चार और इंटू में एक्स और प्लस में अल्फा, अल्फा इंटू बीटा कितना दिया हुआ है, तो चार दिया हुआ है, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस माइनस प्लस चार एक्स और प्लस चार, देख लो कहाँ पे ऑप्शन, तो सर ऑप्शन इसका सी नंबर है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग चौदह नंबर सवाल में, चौदह नंबर सवाल देखते हैं। हाँ, चौदह नंबर जो आपका सवाल दिया हुआ है पी एक्स पांच x square plus three x plus one, अब यहाँ पे टू एक्स से है ना, क्यू एक्स जो है वो टू एक्स दिया हुआ है, तो पी एक्स में क्यू एक्स से भाग देने पर भागफल का घात क्या होगा? बहुत ही अच्छा सवाल है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा लेकिन सीख जाओगे, ठीक है। देखो क्या है यहाँ पे, किससे डिवाइड करना था इसको बाबू, तो दो एक्स से डिवाइड करना था, तो लिखेंगे यहाँ पे दो एक्स, क्या लिखेंगे, दो एक्स, ठीक है। और किससे किसको डिवाइड करना था, तो डिवाइड करना था पांच एक्स स्क्वायर को प्लस थ्री एक्स और प्लस वन को डिवाइड करना था, ठीक है। देखो कैसे डिवाइड करेंगे, हमको पता है कि डिवाइड करने में हम लोग को सबसे जो पहली संख्या होता है ना उसको हम लोग किसी भी तरीके से बराबर करना होता है, ठीक है। तो टू एक्स को कितना से गुना करेंगे कि फाइव एक्स स्क्वायर होगा, सर कोई भी पहाड़ा में फाइव तो आएगा नहीं, ठीक है। तो ध्यान देना टू एक्स टू एक्स को हम अगर पांच पांच एक्स बटा दो से डिवाइड अगर हम कर देते हैं, ठीक है, तो क्या बताओ पांच एक्स स्क्वायर होगा कि नहीं होगा? सर बिल्कुल होगा, क्यों? क्योंकि दो से दो कैंसिल हो जाएगा और पांच एक्स को और पांच एक्स को गुना करेंगे तो पांच एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि दो एक्स को हम लोग कितना से गुना करना पड़ेगा, तो पांच एक्स बटा दो से, ठीक है, लिखेंगे पांच एक्स बटा दो से हम गुना जब करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा पांच एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे हम ऐसे लाइन देंगे, अब ये साइन को चेंज कर देंगे, अब ये प्लस में और ये माइनस में तो कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्या बचा थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है। अब देखो बाबू दो एक्स को कितना से गुना करोगे कि थ्री एक्स आएगा, सर कोई भी पहाड़ा में थ्री एक्स नहीं आ रहा है, तो इसके लिए भी ध्यान देना। कितना लिखा हुआ है टू एक्स, हमको कितना लाना है थ्री एक्स लाना है ना, थ्री एक्स लाना है, तो हम क्या करेंगे ना इसको टू को नीचे से काट दो, ठीक है। अगर हम इसको एक्स से गुना करते हैं, नहीं वन बाई टू से गुना करते हैं, नहीं थ्री थ्री बाई टू से गुना करते हैं, ठीक है, थ्री बाई टू से, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, है ना, बिल्कुल थ्री एक्स हो जाएगा। तो मतलब कि क्या हुआ कि टू एक्स को कितना से गुना करने बोल रहा है कि थ्री बाई टू से गुना करके देखो, ठीक है, तो लिखेंगे प्लस थ्री बाई टू, ठीक है, तो कितना हो जाएगा हमारे पास थ्री एक्स हो जाएगा, ठीक है। और लाइन देंगे, यहाँ पे साइन चेंज होगा, ये कट जाएगा, यहाँ पे क्या बचेगा वन। अब कोई भी टेबल से बाबू नहीं जाएगा क्योंकि टू एक्स छोटा है वन से, ठीक है, तो इसका मतलब शेषफल ये हो गया। लेकिन हम लोग का सवाल क्या था कि भाग देने पर जो भागफल आएगा उसका घात क्या होगा, तो सर भागफल जो आया फाइव एक्स बटा दो प्लस थ्री बाई टू, ये आपका भागफल आया है। लेकिन इसका भागफल का जो घात है वो कितना है, तो सर वन है, भागफल का जो घात है वन है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाता। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो, थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल में। पंद्रह नंबर सवाल है, बस मात्र दो सवाल है और दोनों सवाल को आपको सीख करके जाना है। ठीक है, ऐसे स्किप नहीं करना है, ठीक है, सीख कर जाना है। अभी बहुत सारे एग्जाम आपके बचे हुए हैं, ठीक है, इसलिए मैं सॉल्यूशन के साथ लाया, वरना आप लोग को आंसर सिर्फ बता के और निकल लेते धीरे से, लेकिन नहीं, सॉल्यूशन चाहिए, है ना। देखो क्या है पंद्रह नंबर सवाल, x square minus five x plus six के दो शून्यांक अल्फा बीटा हो तो alpha by beta plus beta by alpha का मान इनमें से कौन होगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करो ना इसको, सबसे पहले क्या करो इसको, चलिए ऊपर जा नहीं रहा है, चलिए यहीं पे बनाते हैं हम लोग, है ना। सबसे पहले इसको क्या करो कि इसको तोड़ो। ठीक है, क्या लिखा हुआ है, x square minus five x और प्लस में सिक्स है। ठीक है, देखो फर्स्ट और लास्ट को गुना करना पड़ता है हम लोग को तोड़ने के लिए। ठीक है, इसके दो शून्यांक निकालने के लिए हम लोग फर्स्ट लास्ट गुना करते हैं, तो कितना होता है, फर्स्ट लास्ट को गुना करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर होगा। Six square, six x square को हम लोग कैसे तोड़ेंगे कि जोड़ने घटाने पे हमारा कितना आना चाहिए, फाइव एक्स आना चाहिए। तो क्या करेंगे, तीन दूनी छह, तीन दूनी छह एक्स स्क्वायर हो गया और तीन में से दो को जोड़ेंगे तो पांच एक्स आ जा रहा है, बिल्कुल सर। ठीक है, तो क्या करेंगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर लिखेंगे, हमको माइनस पांच लाना है तो हम क्या करेंगे, दोनों में माइनस लगा देंगे, सिंपल सी बात है। ठीक है, तो इस तरीके से लिख दो, दो एक्स माइनस तीन एक्स, ठीक है, और प्लस में छह। अब देखो इसको करके क्या माइनस पांच आ रहा है, तो माइनस दो एक्स माइनस तीन एक्स माइनस दो एक्स माइनस तीन एक्स, तीन दो पांच एक्स, ठीक है, साइन किस करेगा, माइनस का, बिल्कुल। अब देखो दो दो का हम यहाँ पे पेयर लगाएंगे, ठीक है, तो दो दो का पेयर लगाएंगे तो इन दोनों में कॉमन क्या नजर आ रहा है, तो सर एक्स नजर आ रहा है। यहाँ पे क्या बचा, जब दो एक्स में से एक एक्स बाहर निकल गया तो एक एक्स बचा, यहाँ पे मैं दो एक्स में से एक एक्स बाहर निकल गया तो क्या बचा, दो बचा, ठीक है, माइनस दे देंगे। यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास, तीन को हम बाहर निकाल देंगे क्योंकि तीन का टेबल दोनों में चला जा रहा है, तो एक्स और ये माइनस निकल गया तो यहाँ पे माइनस में आ गया, ठीक है। ध्यान रखना जब भी माइनस कॉमन लोगे तो ये साइन चेंज हो जाता है, ठीक है, ये साइन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे तीन दूनी छह, बिल्कुल, और दो दोनों जो है ना हर हाल में बराबर आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास, एक्स माइनस तीन एक जगह लिख देंगे हम, एक्स माइनस तीन और ये एक्स प्लस बराबर जीरो कर देंगे, ठीक है, एक लाइन देंगे, और एक्स माइनस टू जो दोनों मिल गया उसको एक जगह लिख देंगे, एक्स माइनस टू बराबर जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, ये वाला लाइन में देखो, ठीक है, नीचे नहीं दिखेगा, हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, एक्स बराबर कितना हो जाएगा, ये माइनस में तीन है, इधर आके प्लस में तीन हो जाएगा, और ई वाला लाइन में आओ, इधर वाले लाइन में, तो एक्स माइनस टू है, इधर माइनस टू है, इधर आके किधर में हो जाएगा, प्लस टू में, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स का मान तीन और एक्स का मान दो, ठीक है, मतलब यहाँ पे एक निकल गया आपके पास, हम्म, अल्फा निकल गया, वो अल्फा जो निकल गया वो तीन निकल गया, बीटा जो निकल गया वो आपका दो निकल गया। अब आपका ये, ये जो दिख रहा है ना इस पे बैठा दो, ठीक है। तो अल्फा कितना है तीन, बीटा कितना है तो दो है, फिर प्लस दिया हुआ है प्लस देंगे, बीटा अब ऊपर लिखना है और अल्फा को नीचे लिखना है। चलो इसको सॉल्व करो, ठीक है, इसको मिटा देते हैं, इस ये रफ था हमारा, ठीक है। हाँ अब देखो यहाँ पे दोनों सॉल्व करेंगे, तीन और दो का एलसीएम लेंगे तो छह हो जाएगा, दो को कितना पढ़ेंगे छह आएगा तीन बार, और तीन को तीन से गुना करेंगे तो नौ, ठीक है, तीन को कितना पढ़ेंगे दो बार, और दो को दो से गुना करेंगे तो चार, ठीक है, तो नौ और चार कितना होता है तेरह, तेरह बटा छह इसका आंसर हो जाएगा। कहाँ है ऑप्शन, तो ऑप्शन नंबर सी है, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट है। स्क्रीनशॉट ले लो बाबू, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग लास्ट सवाल, ठीक है, सब सारे चीज को सबसे पहले हटा देते हैं और लास्ट सवाल को भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। चलो लास्ट सवाल भी हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, हटा देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। पेशेंस है मेरे बच्चों में जो है ना, पेशेंस है, ठीक है, उतना पेशेंस आप रख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या है, सोलह नंबर, भाग एल्गोरिथम पी एक्स बराबर जी एक्स और इंटू में Q X plus R X है, ठीक है। तो जहां भाजक G X is not equal to zero, तो निम्नलिखित में कौन सही है, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों ध्यान रखना कि इनमें से जो सही होगा ना, ये तो गलत बोल रहा है, ठीक है, ये गलत बोल रहा है, ये भी आपका गलत है, तो ये जो ऑप्शन नंबर सी है ना इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ध्यान रखना कि जो रिमाइंडर वैल्यू होता है ना वो जी से बड़ा होता है, जी से छोटा होता है, जी से जो होता है ना वो जी एक्स से छोटा होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। अब बताइए आप लोग बच्चों कि आप लोग कितना सही किए, ठीक है, सोलह में जो है वो आप लोग कितना सही किए, आप हमें कमेंट करके जरूर बता देना। और वीडियो कैसी लगी, ठीक है, चूंकि हम इसमें पूरे सॉल्यूशन के साथ बताए हैं, ठीक है, चूंकि सिर्फ आंसर नहीं बताए हैं, पूरे सॉल्यूशन के साथ। बहुत सारे बच-, क्या करते हैं कि सिर्फ आंसर बता देते हैं, लेकिन नहीं, क्यों, क्यों बच्चे को थोड़ा तेज करना है, पढ़ाना है, ठीक है, क्योंकि अभी बहुत सारे एग्जाम बचा हुआ है, ठीक है, क्या क्या अर्धवार्षिक और भी साप्ताहिक परीक्षा और भी आपका प्री बोर्ड फिर फाइनल बोर्ड, तो यार सॉल्यूशन करके ही पढ़ना है, ठीक है। चलिए आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे आपका जो भी, उम, होगा अगला जो साप्ताहिक परीक्षा, उसके लिए भी बहुत जल्दी वीडियो आ जाएगी आप लोग का, ठीक है। और मेरे प्यारे बच्चों हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है, और सभी, सभी बच्चों को शेयर कर देना, ठीक है, जो अभी 2024 में एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है, सभी लोगों को शेयर कर देना हमारे चैनल को, ठीक है, ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके, ठीक है। कर भला तो, तो हो भला, ठीक है, तो आप भला करेंगे तो आपका भी भला होगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.